नमस्कार दोस्तों, हमारे ब्लॉग में इसी तरह बने रहें तो आगे भी हम आप लोगों के लिए ब्लॉग बनाते रहेंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहें। धन्यवाद। आप लोग हमारी दुकानों को तो जानते ही, ये हमारे सुनील भाई हैं और ये मोइन भाई हैं, अपनी दुकान में जो कारीगरी कर रहे हैं। और ये इधर आप लोगों को दिखाएंगे शुक्ला जी की होटल। और ये हमारे छोटे भाई हैं पंडित जी। और ये है हमारे शिवा भाई जो होटल संभालते हैं। और ये है इनकी दुकान, मिठाई की दुकान, स्वीट हाउस। देख रहे हैं आप लोग, बढ़िया मिठाइयाँ रखी हुई हैं काउंटर पे और नंबर एक की लग रही हैं। और ये समोसे भी रखे हुए। और ये भैया जी जो अभी समोसा बेल रहे हैं। और हम इसी तरह आप लोगों को आगे भी अपनी चौराहा के दुकान के बारे में बताएंगे, किसकी किसकी कहाँ दुकान है और किसकी कहाँ क्या कौन कर रहा है। आप इसी तरह आगे भी वीडियो देखते रहिए हमारे भाई। और ये इधर अब रोड की तरफ, अपने अम्बौरा रोड की तरफ, अम्बौरा बरौरा रोड की तरफ चलते हैं और पूरी दुकानों का ब्यौरा दिखाते हैं, कौन कहाँ दुकान रखी हुई है किसकी। ये उधर सामने पहले चाट वाला है और ये अनिल स्वीट हाउस है। और ये हमारे पांडे जी की दुकान है, योगेश भाई की, इधर बगल में। ये हैं हमारे छोटे भाई जो परचून की दुकान चलाते हैं। और ये अंडे वाले भाई हमारे जो अंडे की दुकान मस्त चलाते हैं और ये बहुत मस्त अंडा पकाते हैं। देख ही रहे हैं आप, चमकदार अंडे रखे हुए हैं, देसी एवं फार्मी दोनों तरह के। और आगे आप लोगों को दिखाते हैं, ये एक परचून की दुकान है और इसके बगल में, इसके बगल में आप देखेंगे अनिल स्वीट हाउस, हमारे हरिओम भाई की दुकान है, ये देखो। और ये सामने पांडे जी की दुकान है स्वीट हाउस की, गायत्री स्वीट हाउस, माँ गायत्री स्वीट हाउस है। और इसके जस्ट सामने ये हरिओम भाई की दुकान है। ये देखो, ये हमारे चाचा जी मिठाइयाँ तौल रहे हैं और ये कुछ कस्टमर्स बैठे हुए हैं। और ये देखिए, मस्त लड्डू और पेड़े भी आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं, जिनका मस्त स्वाद होता है। नंबर एक की मिठाइयाँ भी बनाते हैं ये, और कुल्हड़ की चाय भी बनाते हैं। और ये आगे राजू भाई को दिखाते हैं और इनका गोदाम जहाँ पर ये मिठाइयाँ तैयार करते हैं। ये देख लिए रिफाइंड और दूध, ये चारों तरफ सामान बिखरा पड़ा हुआ है। और ये कुछ समोसे बने हुए रखे हैं, कुछ बनाने के लिए रखे हैं। और आगे चलते हैं, ये ये हमारे अंडे वाले भाई के मम्मी जी बैठी हुई हैं दुकान पे। और ये हमारे कामता भैया और ये और ये हमारे राहुल भैया की दुकान है, फल की और किराना स्टोर। ये फल बहुत अच्छे अच्छे बेचते हैं, जिनमें केला, संतरा, सेब, मौसमी सब रखा हुआ है। और आगे इसी कदम पर आगे बढ़ते हैं, ये अमौरा रोड जाती हुई है, यहीं पर हमारा चौराहा। और ये है हमारे अखिलेश भैया, Akhilesh readymade and garments and footwear. ये अखिलेश भैया दुकानदारी कर रहे हैं, जो हाथ हिला रहे हैं, हाय कह रहे हैं। ये आगे ही इसी कदम पर बढ़ते हैं और ये हमारे भाई की दुकान सब्जी की, भैया जी की। और आगे आप लोगों को दिखाते हैं हमारे बड़े भाई बबली भाई के बेटे गौरव, गौरव की दुकान है। ये हेयर कटिंग की दुकान है और ये आप लोगों को कस्टमर दिखाई दे रहे होंगे और गौरव अभी आपको दिखाई देंगे। ये ये हाय कह रहे हैं, नमस्कार नमस्कार। और ये गौरव गौरव भाई है जो अपने काम में लगे हुए हैं, बहुत बिजी रहते हैं ये। और ये आगे हमारे शुक्ला जी का घर है, इसी में नीचे दुकान है, माँ अंबिका मेडिकल स्टोर के नाम से है। और ये मेडिकल स्टोर बहुत मस्त है, इसमें सभी प्रकार की दवाएं उपलब्ध हैं। और आप लोगों की ज़रूरत हो तो यहाँ पर आ जाएं बरौरा मोड़ में, माँ अंबिका मेडिकल स्टोर। और इसी कड़ी में आप लोगों को आगे बढ़ते हैं और पेट्रोल पंप की तरफ चलते हैं। पेट्रोल पंप की तरफ ये है चौहान ट्रेडर्स जी की दुकान और ये आगे कौशल भाई का गैरेज, कौशल ऑटो गैरेज। और आगे दिखाते हैं ये ये हमारे भैया जी जो कौशल भाई के कुछ चेला है, ये हमारे भैया जी हैं। और आगे दिखाते हैं ये गैरेज, चार पहिया का गैरेज है और ये विपिन ट्रेडर्स है। और ये हमारे डीलर साहब हैं, मौलाना साहब, जो कार बनवाने आए हुए हैं चच्चा के पास हमारे। ये हमारे चच्चा हैं ऑटो गैरेज वाले, इनकी ये दुकान है। ये चच्चा बैठे हुए हैं कुर्सी पर। और ये इलेक्ट्रॉनिक्स वाले भैया कुछ बोल रहे हैं मगर हमको सुनाई नहीं दे रहा है।
और ये आगे चलते हैं अपने पंचर वाले चच्चा के पास, शकील चच्चा के पास। शकील चच्चा तखत में बैठे हुए हैं और माहौल का आनंद ले रहे हैं। ये इनकी दुकान है गुमटी पंचर बनाने की, बहुत मस्त पंचर बनाते हैं। अगर गाड़ी आपकी पंचर हो जाए तो यहीं पर आइए जुड़वाने के लिए, बरौरा मोड़ के नज़दीक हैं अगर कहीं तो। और ये आगे चलते हैं, ये नई होटल खुली हुई है आपके लिए। इसमें परचून का सामान कुछ मिलता है, श्री पान और समोसे भी मिलते हैं। ये देखो भैया जी समोसा खा रहे हैं और ये कुछ समोसे रखे हुए हैं ट्रे पर। और आप लोगों को आगे दिखाते हैं पेट्रोल पंप की तरफ। इधर ये नंद, नंदनी हार्डवेयर की दुकान है, ये पूरी नंदनी हार्डवेयर्स की दुकान है। ये अभी बंद है आज हमको लगता है। और आगे दिखाते हैं petrol pump, Bharat petrol pump Malwa two. ये हमारे बरौरा मोड़ में ही बना हुआ है। ये बहुत पुराना हो गया, लगभग दस साल हो गया इसको। ये देख लिए पेट्रोल पंप का पूरा आप लोगों को दृश्य दिखा रहे हैं, आप लोग कायदे से देख लीजिए। ये देखो पूरा पेट्रोल पंप का नज़ारा आप लोग देख रहे हैं। और हाँ, हमारा चैनल आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, और हम आगे भी इसी तरह ब्लॉग बनाते रहेंगे।